नमस्कार दोस्तों, मैं हूं भावना और आप देख रहे हैं the bees garden, go green go organic. तो दोस्तों, इस वीकेंड मैंने कुछ flowering plants की Shopping करी थी, वही आपको मैं दिखाने जा रही हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहला प्लांट जो है ये सेवंती क्राइसेंथेमम का है, पेरिनियल जो सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है उसका ये प्लांट है और काफ़ी हेल्दी प्लांट है। इनके price भी मैं बताऊंगी आपको और काफ़ी बुशी है और इनमें कुछ बर्ड्स भी आ रही हैं। तो दोस्तों, ये जो मेरे को हेल्दी सा प्लांट, बुशी सा प्लांट मिला है ये सेवंती का, ये ट्वेंटी रुपीज़ का मिला है। और दोस्तों, ये नेक्स्ट प्लांट जो आप देख रहे हैं ये है एस्टर का प्लांट। ये जो एस्टर के फ्लावर होते हैं ये एनुअल होते हैं, मतलब एक ही सीज़न खिलते हैं। दोस्तों, हमारे देश में कई इलाकों में इसके बीज ही अभी हम अभी लगाते हैं, मतलब September अक्टूबर में इसके बीज ग्रो किए जाते हैं, लेकिन हमारे पुणे सिटी में इसके जो है ये प्लांट्स, flowering plants मिलने लगे हैं। तो जो भी मेरे फ्रेंड्स पुणे से हैं तो ये आजकल नर्सरी में जाके ये ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये एस्टर के प्लांट्स भी मैंने बीस रुपए के लिए हैं, एक प्लांट बीस रुपए का, और ये अलग सा रेड कलर है, तो दोनों ही कलर बहुत अच्छे हैं इसके। तो इसमें वाइट, रेड और पर्पल था, तो वाइट मैंने नहीं लिया था, ये पिंक और पर्पल लिया था। तो काफ़ी हेल्दी प्लांट्स हैं और price भी इनके सिर्फ बीस ही रुपये है और फ्लावरिंग में भी इनमें अच्छी हो रही है और बड्स भी इसमें काफ़ी आ रही हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट प्लांट दिखाती हूँ। तो ये है डायंथस का प्लांट। तो ये भी, ये तो हमारे वहाँ साल भर ही मिलता है हमारे पुणे की नर्सरी में। तो ये अभी लिया है मैंने, क्योंकि ये जैसे जैसे सर्दियाँ आती हैं तो उसमें अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो जैसे जैसे सर्दी आएंगी तो इसमें और फ्लावरिंग होगी। तो ये मैंने अपनी हैंगिंग बास्केट में लगा दिया है। अपने सारे ही प्लांट्स मैंने रिपोर्ट कर दिए थे। और ये दूसरा शेड है डायंथस का, ये भी काफ़ी सुंदर है। इसमें भी ये अलग-अलग बहुत शेड्स में आता है, तो काफ़ी मिल रहे हैं नर्सरी में हमारे यहाँ पुणे सिटी में। तो ये भी आप ले सकते हैं जाके अपने पसंद के कलर्स, और इसके कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही सुंदर सुंदर अलग-अलग आते हैं, तो अपनी पसंद का आप ले सकते हैं। तो ये डायंथस के प्लांट्स हैं, ये भी मैंने ट्वेंटी रुपीज़ ईच लिए हैं। तो ये प्लांट्स मैंने सुविधा नर्सरी से लिए हैं, जो N I B M road पे है, हमारे ब्लिस बेकरी के सामने जो पड़ती है। तो काफ़ी अच्छे प्लांट्स थे वहाँ। और जो मेरे भाई बहन यहाँ महाराष्ट्र से बाहर रहते हैं तो वो एस्टर के सीड्स अभी ग्रो कर सकते हैं September में। तो दोस्तों, ये थी मेरे flowering plants की Shopping. आपको कौन सा प्लांट पसंद आया कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। होप करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलती हूँ किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।